एक हिंदू बच्ची के साथ एक धर्म विशेस से जुड़ी चुड़ी बेचने वाले लड़के ने छेड़ छाड़ की जिसके बाद लोगों ने उसकी पिटाई लगा दी तब से इंदौर में तनाव का महौल है चुड़ी बेचने वाले के पास तीन फरजी वोटर आईडी कार्ड भी मिले हैं जो जाहिर करते हैं इस चुड़ी बेचने वाले की इरादे कुछ और ही थे आरोपी के खिलाफ वोक्सो एक्ट के साथ तीन केस दर्ज किये गए हैं हिंदू संगठनों ने प्रदर्शन कर ऐसे समाज विरोजी तत्मों के खिलाफ कड़ी कारवाई करने की मांग की है बारगंगा छ्षेतर में चूड़ी बेचने वाले युवक तसलीम के साथ मारपीट के मामले ने तूल पकड़ लिया है पुलिस ने इसे लेकर तीन केस दर्श किये हैं एक केस चूड़ी पेशने वाले तसलीम के पास तीन फरजी बोटर आईजी कार्ड मिलने पर दर्श किया गया है दूसरा एक नाबालिक से छेड़ चाड़ का जिस पर पाक को एक्ट के तहत मामला दर्श किया गया है उधर उसक साथ मार पीट करने वालों के खिलाव भी मामला दर्श कर पुलिस ने तीन लोगों को हिरासत मिलिया है तसलीम द्वारा बच्ची के साथ छेड़ चाड़ करने के बाद अल्पसंख्यक समुदाए ने सेंट्रल कोत वाली ठाने पर हंगावा किया जिस पर पुलिस ने 33 लोग मनीश कपूरिया को ग्यापन दिया है हिंदू जागरन मंच ने सुभा तीन स्थानों का चैन किया और कारकरताओं को बुलाया एक टुकडी नहरू पार्क पर जमा हो गई जबकि कुछ लोग बाल नियम मंदिर स्कूल और तीसरा जथा यश्वंत प्लाजा के पास जमा वालमी की समाज की किशोरियों के साथ अश्लीर हरकत करने और उनके स्वजनों पर जान लेवा हमला किये जाने पेजाजी नगर ठाना छेतर में सौतंतरता दिवस पर वर्ग विशेश के युवको द्वारा पत्राव वा तोड़पोर की घटना किये जाने से नाराज हैं हिं प्रक्टिकल एक्सपोजर पो एंजिनरिंग मेरेजमेंट, फामसी, मेडिकल, अग्रिकल्च्छर साथ परामेटिकल, लॉव और जाने पर विशेश के लुट अगर तक जोपडी से महलो तक थेलों से मेलो तक पकदंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों ता, राज़्टीती से कूट मीती ता, दखन न्यूद, आपके हत्त, आप देख रहे हैं, दखन न्यूद